विपाक संहिता। कर्म विपाक संहिता बेसिकली ये वो विद्या है जहां पर आपके पूर्व जन्म के कर्मों को डिकोड किया जाता है। ठीक है, ठीक है। तो डिकोड करने से क्या मिलता है कि हम उस प्लैनेट से संबंधित या उस नक्षत्र से संबंधित कोई भी कर्म जैसा हमने पिछले जन्म में किया, पिछले से पिछले जन्म में किया, उसको समझ पाए और उसका उपाय निकाल के उसका निवारण कर सके।
हाँ हाँ।
अगर अच्छे कर्म किए हैं तो अच्छे फल मिलेंगे, अगर बुरे कर्म किए तो बुरे फल मिलेंगे। तो कर्म विपाक संहिता का सबसे मूल उद्देश्य ये होता है कि ये नक्षत्रों के चार पदों के बारे में बताते हैं। नक्षत्रों में चार पद होते हैं और हर एक पद क्यों आपको मिला है, चाहे वो लगन हो, चंद्र
सैटरडे ये कौन सा सैटरडे ये?
लगन हो, चंद्रमा हो। रमेश ओझा जी जरा म्यूट कर लीजिए। लग्न हो, चंद्र हो या कोई भी प्लैनेट हो, उस कंडीशन में कर्म विपाक संहिता यहाँ पर आपको एक जगह पे ये हेल्प करता है कि पर्टिकुलर लग्न आपको क्यों मिला हुआ है, पर्टिकुलर लग्न के साथ साथ आपको कुंडली के बाद जो ग्रह है वो क्यों मिले हुए हैं। अच्छा, यहाँ पर जो जो तो कर्म विपाक संहिता का मूल सिद्धांत यह है कि आपके पूर्व जन्म में कितने पूर्व जन्म के कर्म आपके पड़े हुए हैं जिसको जिसका ड्यू रह गया और उसको हम सॉल्व कर सकते हैं कि नहीं। ठीक है, वैसे हमारी कुंडली से हमें सिर्फ चार जन्मों का पता चलता है, पिछले चार जन्मों का। अगर आपकी कुंडली में कोई प्लैनेट किसी भी नक्षत्र के प्रथम चरण में है तो इसका मतलब इस जन्म के ठीक पिछले जन्म में आपने जो कर्म किया है उसमें उस प्लैनेट का इन्वॉल्वमेंट था, ठीक है, या उस प्लैनेट से रिलेटेड आपने पिछले जन्म में कर्म किया है। अगर यही नक्षत्र का दूसरा पद हो तो इसका मतलब इसके पिछले के पिछले जन्म में उस प्लैनेट से संबंधित कर्म आपका ड्यू रह गया। ठीक इसी तरह से अगर तीसरा पद आ रहा है तो उसके फिर प्रीवियस टू प्रीवियस, और चौथे पद में सबसे लास्ट, चौथा मतलब इसके पिछले चौथे जन्म में आपने क्या कर्म किए हैं उसका रिजल्ट वो प्लैनेट देगा। ठीक है, अब यहाँ पर कई जगह पे हमारे शास्त्रों में, वेदों में उल्लेख है कि चार जन्म क्या सौ दो सौ जन्म के भी कुछ कुछ कर्म ऐसे ड्यू रहते हैं जिसको हमें भोगना पड़ता है।
वो कंप्लीटली डिपेंड करता है कि आप कितने पुण्य करते हैं और कितने पाप कर्म करते हैं, उसका लेखा जोखा उसके ऊपर। तो कर्म विपाक संहिता आपके इन चार पदों के बारे में बहुत अच्छे से बताते हैं और इन चार पदों का आपको हिसाब किताब देना पड़ता है अकॉर्डिंग टू आपके दशा अंतरदशा के हिसाब से। अब यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से कर्म विपाक संहिता पहला जो उसमें बताते हैं पहले चैप्टर में कि जो प्लैनेट नक्षत्र के, किसी भी नक्षत्र के प्रथम चरण में आता है, वो प्लैनेट से संबंधित चीजें जो है आपको ब्राह्मण यानी ब्रह्म, ब्राह्मण के जैसा उसका रिजल्ट मिलेगा। कोई प्लैनेट, सपोज बृहस्पति अगर किसी भी नक्षत्र के प्रथम चरण में है तो उसका बृहस्पति के साथ कनेक्शन बहुत अच्छा होगा, उसके अंदर बृहस्पति के बहुत अच्छे गुण होंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि बृहस्पति और शुक्र ये दो प्लैनेट जो है ब्राह्मण में आते हैं, ब्राह्मण प्लैनेट में। उसी तरह दूसरे पद में अगर कोई प्लैनेट रहता है किसी भी नक्षत्र के तो वो बन जाता है क्षत्रिय, यानी उसके अंदर राजसिक गुण ज्यादा होगा। ब्राह्मणों के अंदर सात्विक और क्षत्रियों के अंदर थोड़ा राजसिक थोड़ा सात्विक, क्योंकि वो भी मिक्स होते हैं, क्योंकि उनको भी ये दो मेन तीन गुण होते हैं, लेकिन इन तीन गुणों के ये चार पदों में हम डिवाइड करते हैं। तो क्षत्रियों को थोड़ा सा सात्विक और थोड़ा सा राजसिक मिलता है। इसी तरह से तीसरे चरण में अगर कोई प्लैनेट आ रहा है या कोई दूसरा, जैसे आपका लग्न आ गया, चंद्र आ गया, तो वो वैश्यों वाले गुण होंगे, मतलब पर्टिकुलर वो प्लैनेट व्यक्ति को वैश्यों जैसा रिजल्ट देगा, यानी बिजनेस माइंडेड, ये पूरी तरह से राजसिक हो गए। और उसी तरह से चौथे चरण में जो प्लैनेट है नक्षत्र के, वो शूद्र आ गए, पूरी तरह से तमस, तामसिक, ठीक है, तामसिक रिजल्ट देंगे, यानी कि उससे रिलेटेड जो भी काम आएगा उस काम को आपको बहुत हार्डवर्क के साथ करना है, क्योंकि वही प्लैनेट लास्ट बचा हुआ है जिसका कर्म आपको इस जीवन में निपटाना ही है किसी भी हालत में, ठीक है। तो चौथे चरण का जो भी प्लैनेट होगा उससे रिलेटेड काम आपको करना है, मतलब वो मैंडेटरी हो जाता है, ठीक है। तो आप लोग देखिए, आप लोगों की कुंडली में सबसे पहले यहाँ पर जिन जिन लोगों की कुंडली है उन सबकी, सबका जो लगन है वो किस नक्षत्र के किस चरण में है, ठीक है, किस नक्षत्र के किस चरण में। अब आप समझ लीजिए किसी का दूसरे नक्षत्र, दूसरे चरण में है किसी भी नक्षत्र के, तो उसको कैसा काम करना पड़ेगा, उसको काम करना, उसको उसके अंदर राजसिक गुण यानी कि राजा महाराजाओं वाले शान और शौकत से रहना, अपना पराक्रम दिखा के रहना, सीना ऊंचा करके चलना, ठीक है, ये एटीट्यूड उसके अंदर आपको दिखेंगे, या आप खुद अपने अंदर आप देख सकते हैं, वो एटीट्यूड आपको दिखेगा।
सर मेरा उत्तराषाढ़ा का चौथा चरण है सर, सूर्य का उत्तराषाढ़ा वाला।
ठीक है, देखिए तो आप कितने विनम्र चुपचाप काम करने वाले इंसान हैं, है ना। <laughs> आप ना तो सीना तान के चलते हैं, ना तो किसी को घमंड दिखाते हैं, बस काम मिल गया हमने बस हाथ जोड़ के चुपचाप काम कर लिया शांतिपूर्वक, है ना। तो कर्म के हिसाब से यस, ये पर्टिकुलर पहचान होती है आपकी।
ये पहचान होती है हमारी।
तो लगन से पता चल गया कि आपको आपका जो शरीर मिला हुआ है उस शरीर का धर्म ही वही है।
जी।
अगर आपको अभी पकड़ के पकड़ के ले जाके बोलो चल मार्शल आर्ट सीखते हैं, तो आपसे हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। <laughs> लेकिन जो राजसिक गुण वाला, मतलब दूसरे चरण वाला जो होगा, उसके अंदर बड़ा होगा। अभी उसको बोलो जो भी करने के लिए, उसके पास बहुत एनर्जी होगी, फिजिकल एनर्जी बहुत हाई होगी, ठीक है। तो कर्म विपाक संहिता मेनली जो है, हमारे भगवान शिव जी ने माँ पार्वती को एक एक पद के बारे में एक एक स्टोरी सुनाया हुआ है। और हम जो पढ़ेंगे, क्योंकि कर्म विपाक संहिता सच में अगर मैं बोलूं, अगर इसको पढ़ना है तो एक साल का वक्त लगता है, बहुत भयंकर सब्जेक्ट है ये। अगर इसमें गोता लगाना है तो एक साल का आपको कोर्स करना पड़ेगा। इस चीज को हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बिल्कुल शॉर्ट में बताएंगे। एक एक दिन में दो दो नक्षत्र को कवर करेंगे। इसमें सिर्फ स्टोरी बताई जाएगी, ठीक है, कि पर्टिकुलर इस नक्षत्र के इस चरण में भगवान शिव ने माँ पार्वती को क्या स्टोरी बोली है, और उस स्टोरी का जो निचोड़, यानी कि अगर कोई गलत है तो उस गलत का क्या निवारण है, उपाय क्या निकलेगा, ठीक है, उसको हम अभी मॉडर्न टाइम के कॉन्टेक्स्ट में उसको देखेंगे। इसमें तो देखिए बहुत सुंदर स्टोरी बना के लिखा हुआ है। अब स्टोरी के हिसाब से अगर आप पढ़ने चल जाएं तो सीधा सीधा मीनिंग निकालेंगे तो आएगा नहीं, क्योंकि कुछ कुछ जगहों पे लिखा हुआ है कि ब्राह्मण की हत्या कर दी तो इस जन्म में उस व्यक्ति को ब्राह्मण एक मनुष्य के समान, ठीक है, आपको सोना, मतलब कि करीब सत्तर किलो सोना दान देने के लिए। अब आज के डेट में तो ये पॉसिबल नहीं है, सत्तर किलो सोना कहां से आप दान दे पाओ। तो हमारे लिए क्या पॉसिबल होता है कि हाँ, ब्राह्मण को उसके खाने पीने का सामान या उसके निर्वाह करने का जो भी वस्तु है उसको हम दे सकते हैं, ठीक है। इसी चीज को हम मेनली कर्म विपाक संहिता में समझेंगे, ठीक है।